गुड मॉर्निंग, जय हिंद दोस्तों। कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज है बीस सितंबर। बीस सितंबर से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखेंगे और उससे रिलेटेड फैक्ट भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्या है आज का पहला क्वेश्चन? भारत के नए वाणिज्य सचिव कौन बने हैं? सुनील बर्थवाल, आरती आहूजा, Vivek भारद्वाज, मुखमीत सिंह। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। कौन बने? सुनील बर्थवाल बने। आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। सुनील बर्थवाल भारत के नए वाणिज्य सचिव बने हैं। इन्होंने किसका स्थान लिया? तो आर सुब्रमण्यम का स्थान लिया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? पीयूष गोयल हैं। आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। भारत के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? अजय कुमार सूद हैं। और भारतीय थल सेना के नए प्रमुख मनोज पांडे, भारत के नए विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के नए कमांडेंट कौन है? अजय कोचर। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन है? डॉक्टर एस राजू है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, क्रिप्टो चर्म चैनालिसिस द्वारा जारी ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? पहले, दूसरे, चौथे, पांचवें। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, किस स्थान पर? चौथे स्थान पर रहा है। आगे देखते हैं, इस सूचकांक में टॉप थ्री देश कौन कौन से हैं? तो वियतनाम फर्स्ट पे है, फिलीपींस सेकंड पे और थर्ड पे कौन है? यूक्रेन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, किस भारतीय महिला वैज्ञानिक को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया? डॉक्टर स्वाति पीरामल, रितु करिधल, रमन परिमाला या डॉक्टर या कामाक्षी शिवराम कृष्णन। तो इसका सही आंसर होगा option A, doctor Swati Piramal को सम्मानित किया गया है। अब देखते हैं हम फ्रांस आया है तो फ्रांस के बारे में देख लेते हैं। फ्रांस यूरोप महाद्वीप में स्थित है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है। फ्रांस की करेंसी यूरो है। फ्रांस के प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बोर्न हैं। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों हैं। भारत ने राफेल विमान किस देश से खरीदे हैं? तो फ्रांस से खरीदे हैं। आगे देखते हैं, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? तो सत्रह सौ नवासी में। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस फ्रांस में स्थित है। फ्रांस की संसद का नाम नेशनल असेंबली है। जर्मनी और फ्रांस के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा का क्या नाम है? मैगिनॉट रेखा। फ्रांस की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? तो लायर नदी है। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत के छिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? कौन से छिहत्तरवें? प्रणव आनंद, राहुल श्रीवास्तव, संकल्प गुप्ता, मित्रभा गुहा। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। कौन बने हैं? प्रणव आनंद बने हैं।
आगे देखते हैं, भारत के पचहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो बी प्रणव हैं। और चौहत्तरवें कौन है? तो राहुल श्रीवास्तव हैं। पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है? विश्वनाथ आनंद है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस 2022 कब मनाया गया है? विश्व रोगी सुरक्षा दिवस 2022 कब मनाया गया? अठारह सितंबर, बारह सितंबर, पंद्रह सितंबर या सत्रह सितंबर? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, कब मनाया गया है? सत्रह सितंबर को मनाया गया है। देखते हैं, हर साल सत्रह सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य दुनिया भर के लोगों को रोगियों के विषय में जागरूक करना है। डब्ल्यू एच ओ ने दो हज़ार उन्नीस में पहली बार विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया था। इसकी थीम क्या है? तो मेडिकेशन सेफ्टी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मुंबई में आयोजित वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की छब्बीसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? निर्मला सीतारमन, अश्विनी वैष्णव, पीयूष गोयल या किरण रिजिजू? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। किसने इसकी अध्यक्षता की है? तो निर्मला सीतारमन ने इसकी अध्यक्षता की है। क्या है ये? केंद्रीय वित्त मंत्री हैं। आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। इस बैठक में अर्थव्यवस्था के लिए प्रारंभिक चेतावनी संकेतकों और उनसे निपटने की तैयारी, मौजूदा वित्तीय एवं क्रेडिट सूचना प्रणाली की दक्षता में सुधार लाने पर चर्चा की गई है। वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा की जाती है तथा इसके सदस्यों में वित्तीय क्षेत्र के सभी नियामकों, आरबीआई, सेबी, पीएफआरडीए और आईआरडीए के प्रमुख वित्त सचिव, आर्थिक मामलों के विभाग के सचिव, वित्तीय सेवा विभाग सचिव और मुख्य आर्थिक सलाहकार शामिल होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, अहमदाबाद के एलजी मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर क्या रखा गया है? कौन सा? एलजी मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर Sushma Swaraj medical college, Narendra Modi medical college, Sardar Patel medical college, Arun Jaitley medical college. तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, क्या रखा गया है? नरेंद्र मोदी मेडिकल कॉलेज। आगे देखते हैं, अहमदाबाद के एलजी मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो नरेंद्र मोदी मेडिकल कॉलेज रखा गया है। और इससे पहले दुनिया के सबसे बड़े अहमदाबाद में सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम रख दिया था। आगे कुछ बदले हुए नाम देखते हैं हम। अरुणाचल प्रदेश के किबिथू मिलिट्री स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो general Bipin general Bipin Rawat military garrison रखा गया है। राज राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन दिल्ली का नया नाम क्या रखा गया है? कर्तव्य पथ रखा गया है। मंकी पॉक्स वायरस का नया नाम क्या रखा गया है? क्लेड रखा गया है। भारतीय ट्रेन गार्ड का नया नाम क्या रखा गया है? ट्रेन मैनेजर रखा गया है। कारगिल के ट्रांस सेक्टर की point five one four zero पहाड़ी का नया नाम गन हिल रखा गया है।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, Forbes real time billionaire index 2022 के अनुसार अमेजान के मालिक जेफ बेजोस को पछाड़कर दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? मुकेश अंबानी, जेफ बेजोस, गौतम अडानी या बिल गेट्स? तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कौन बने हैं? गौतम अडानी बने हैं। आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार गौतम अडानी 155.7 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं और वहीं बर्नार्ड अर्नोल्ट 155.2 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति के स्थान पर बने हुए हैं। मुकेश अंबानी इस लिस्ट में बानवे पॉइंट छः अरब डॉलर के साथ आठवें नंबर पर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने सोने के नैनो कणों पर लेपित बैक्टीरिया द्वारा स्रावित गोलाकार पुटिकाओं का उपयोग करके टीबी के खिलाफ नई वैक्सीन विकसित की है? इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड जो कि हैदराबाद, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, बायोलॉजिकल ई लिमिटेड हैदराबाद, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद नई दिल्ली। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। क्या है सही आंसर? ऑप्शन बी, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। आगे देखते हैं, इस नई वैक्सीन में स्वर्ण नैनो कणों पर लिपटे बैक्टीरिया से प्राप्त गोलाकार पुटिकाओं का उपयोग शामिल है, जिसे बाद में प्रतिरक्षा कोशिकाओं तक पहुंचाया जा सकता है। भारत अब तक टीबी से लड़ने के लिए bacille Calmette Guerin bacillus Calmette Guerin vaccine का इस्तेमाल करता रहा है। इसमें रोग पैदा करने वाले जीवाणु का कमजोर रूप होता है और जब हमारे रक्त प्रवाह में इंजेक्ट कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में एस सी, एस टी, पिछड़ा वर्ग, ओबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के सदस्यों के लिए सतहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने के प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दी है? उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, हरियाणा। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। किसने दिया है? झारखंड ने। आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। झारखंड सरकार ने विभिन्न वर्गों में कुल आरक्षण सतहत्तर फीसदी कर दिया है, जिसमें ओबीसी आरक्षण को चौदह से बढ़ाकर सत्ताईस फीसदी कर दिया है और अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण को दस से बढ़ाकर बारह फीसदी कर दिया गया है। अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण छब्बीस से बढ़ाकर अट्ठाईस फीसदी कर दिया गया है और ईडब्ल्यूएस के लिए पहले से पाँच फीसदी आरक्षण का प्रावधान है। आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का सेशन? अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, थैंक्स।